Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपको लेकर आए हैं भरमा करेले की रेसिपी, जिनको हम बहुत ही टेस्टी तरीके से बनाएँगे और वो भी बनाएँगे हम बहुत कम तेल में। तो हमने लिए हैं ये पाँच करेले, ये वज़न में लगभग आधा किलो हैं, बड़े-बड़े करेले हैं और आधा किलो करेले को हम बीज से काट लेंगे। तो इनको पहले अच्छे से धोएँ और धोने के बाद इनको चीरा लगा लें इस तरह से। अगर इनमें बड़े-बड़े बीज हों तो उन बीजों को निकाल दें। और साथ में हमें ले ली है दस से बारह हरी मिर्च, लहसुन का बंच और दो प्याज और ये हमें तीन कच्चा मैंगो यानी कि हरे आम हमें ले लेने हैं कच्चे वाले। साथ में हम रखेंगे एक पैन में एक गिलास पानी और इसमें करेले डालकर हम उबालेंगे। यहाँ पर हम करेलों को बिना तले बनाएँगे, इसलिए बहुत ही कम तेल में इन हेल्दी करेलों को बनाकर तैयार करेंगे। इनको हम पाँच से दस मिनट तक कुक होने देंगे और फ्लेम को हम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे हमें पाँच से दस मिनट इनको कुक करने के बाद गैस को हमें बंद कर देना है। तब तक हम क्या करेंगे कि ये मसाला तैयार कर लेंगे। तो लहसुन और प्याज इसको मैंने रफली चॉप किया है और साथ में हमने ली हैं ये तीखी वाली चार हरी मिर्च। अब हम क्या करेंगे, जो कच्चा मैंगो हमने लिया है, जो हरी आमी है, हरी आमी को छील कर बीज से उसका गुठली को निकाल देंगे। तो इस तरह से हम सारी आमियों को छील लेंगे। तो सबसे पहले हमें चार हरी मिर्च, दो प्याज को रफली चॉप किया था और लहसुन को, इसको हम करते क्या हैं कि इसको हम पीस लेते हैं। तो पीसने के लिए हमने उनको डाला है मिक्सी जार में और ये जो कच्चा आम है इसके लिए हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। टुकड़े आप अपने हिसाब से बड़े या छोटे कर सकते हैं। मैं छोटे टुकड़े इसलिए कर रही हूँ क्योंकि छोटे टुकड़े जल्दी से गल जाते हैं, क्योंकि हमें इनको मसाले के साथ भूनना है तो इसलिए हमें इनका छोटा-छोटा टुकड़ा कर लेना है। साथ में हरी मिर्च को हमने बीच से चीर के आधा कर लिया है। अब हम इन उबले हुए करेलों को पानी से निचोड़ के एक प्लेट में रख लेंगे और इन्हें थोड़ा सा ठंडा होंगे, होने देंगे, जिससे ये हाथ से छूने लायक हो जाएं। तब तक हम मसाला बनाकर तैयार करते हैं। तो भरमा करेले का मसाला बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ पर हम चार चम्मच ऑयल लेंगे और इसको धुआं निकलने तक गर्म करेंगे। जब इसमें से थोड़ा सा धुआं निकलने लगेगा तो हम डाल देंगे एक चम्मच मेथी दाना और लहसुन प्याज का पेस्ट इसके अंदर डालकर भून लेंगे। तो हमने यहाँ पर लहसुन प्याज का पेस्ट डाल दिया है, मेथी दाना डाल दिया है और साथ में ये जो हमने कच्चे आम काट के रखे थे और हरी मिर्च उनको डाला है, नमक डाला है स्वाद के अनुसार।
अब इन सबको कलछी से चलाते हुए हम भून लेंगे। तो मसाले को हमें तब तक अच्छे से भूनना है कि जब तक ये मसाला अपना तेल ना छोड़ दे और इसमें से एक भीनी भीनी खुशबू ना निकलने लगे। अब हम डालेंगे इसमें दो चम्मच सौंफ, दो चम्मच धनिया, एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इनको भी हम मसाले के साथ में अच्छे से भूनेंगे। तो ये भी इस लहसुन प्याज के और हरी मिर्च के मसाले में और खटाई वाले मसाले में अच्छे से मसाले मिक्स होकर बहुत ही अच्छा टेस्ट देंगे। तो ये करेले भरने के लिए हमें मसाला तैयार करना है और इस मसाले को हमें तब तक भूनना है कि जबकि इसमें से तेल रिलीज़ ना हो जाए। और जब ये मसाला भुन के तैयार हो जाए तो इन उबले हुए करेलों में हम इनको भर लेंगे। तो मसालों को अच्छे से भर लें और फिलिंग इतनी करें कि खूब अच्छे से दबा दबा के इनको भर लें, जिससे कि ये बहुत ही टेस्टी करेले बन के तैयार होंगे। तो हमने क्या किया है कि मसाले को चम्मच की सहायता से, क्योंकि ये मसाला गर्म है, इसको हाथ से नहीं छू सकते हैं तो इसको हम चम्मच की सहायता से इसके अंदर भर लेते हैं। इन भरमा करेलों को आप एक हफ़्ते तक स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं और ये बिल्कुल ऑयली करेले नहीं हैं। करेले का नाम सुनते ही हमारे मन में आता है कि करेला बहुत ऑयली होता है और कड़वा होता है, लेकिन ये इस केस में बिल्कुल ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ये बहुत ही टेस्टी करेले बनकर तैयार होंगे। तो हमने ये सारी फिलिंग कर ली है। तो स्टफ्ड करेलों के लिए हम हल्का सा तड़का लगाएँगे और उस तड़के में हम इन करेलों को भून लेंगे। ऑयल का हमने बहुत कम इस्तेमाल किया है। यहाँ पर हमें लगभग दो टीस्पून ऑयल को गरम करना है और गरम करने के बाद हमें एक एक करके बहुत थोड़े से मसाले डालने हैं। तो हरी मिर्च को इस्तेमाल मैंने पहले भी किया है तो इसलिए मैंने सिर्फ एक हरी मिर्च को बारीक काट के डाला है। साथ में डाला है जीरा और यहाँ पर आप ये जो हींग डालें वो थोड़ी सी ज़्यादा डालें, इसका टिंच बहुत अच्छा लगता है। साथ में ये हल्दी पाउडर डाला है और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाला है। और अब हम इसको इस तरह से इसी मसाले में स्टफ्ड करेलों को भून लेंगे। थोड़ा सा बीच बीच में हम इनको ढककर दो दो मिनट के लिए हल्की गैस पे सेट होने देंगे, जिससे कि मसाला और करेले आपस में बहुत अच्छे से सेट हो जाएं। तो फ्रेंड्स, ये जो करेला है वो एक हफ्ते तक आप स्टोर भी कर सकते हैं और इसे दाल चावल के साथ खाने में जो इंजॉय आता है, आजकल सीज़न चल रहा है करेले का, तो हमेशा हम काट के ना बनाएं। कभी-कभी हम इस तरह से जब भरमा करेला बनाएंगे तो हमारा बहुत ही टेस्टी लंच बनकर तैयार होगा। तो इसको आप दाल चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए या फिर नान के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए, आप इसको टिफ़िन में भी रख सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी करेले की सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। इसको स्टोर करने के लिए फ्रिज में रखकर आप इसको एक हफ़्ते तक खा सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और सफ़र में ले जाने के लिए तो बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो फ्रेंड, इसको एक लाइक ज़रूर करें।